किस किस तरह पत्थर बांटे गए, इन लोगों की तो पहचान करनी पड़ेगी। आप लोकतंत्र में प्रोटेस्ट करने आए हैं या पुलिस पे पत्थर चलाने आए हैं? लॉ एंड ऑर्डर को अपने हाथ में लेने आए हैं? और कौन लोग थे जो भड़का रहे थे? मुझे बताया गया है कि भारतीय जनता पार्टी के कई बड़े लीडर वहाँ मौजूद थे और कई बड़े लीडरों के बेटे और रिश्तेदारों ने लोगों को भड़काया, लोगों को उग्र किया और लोगों को शांति भंग करने के लिए तैयार किया। आप पूछिए कि माननीय अपोजिशन लीडर Vijay Sinha जी कहाँ थे उस दिन, क्या कर रहे थे वो, किसको हैंडल कर रहे थे, क्या करने कटिहार गए थे, सवाल तो होगा।
नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूं वसीम खान। देखिए, कटिहार में जिस तरीके से पुलिस फायरिंग हुई उसके बाद बिहार की सियासत लगातार गर्म है और लगातार सुशासन की सरकार पर BJP सवाल खड़े कर रही है। कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गुंडों के साथ गठबंधन कर लिया है और गुंडागर्दी वाली सरकार चल रही है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए JDU के कद्दावर नेता एमएलसी डॉक्टर Khalid Anwar जी हैं, इनसे बात करेंगे। अब तो सामने से गोलियां चला रही है पुलिस, ये कैसा सुशासन है?
नहीं, जो लोग मरे हैं कटिहार में, सरकार को दुख है, हम लोगों को दुख है, नहीं मरना चाहिए और उसकी इंक्वायरी हो रही है, मामला सामने आएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन उससे पहले ये देखना पड़ेगा कि कौन लोग थे जिन्होंने मासूम लोगों को जमा करके उनको प्रोवोक किया और क्या-क्या भाषण दिया गया वहाँ पे, किस-किस तरह पत्थर बांटे गए, इन लोगों की तो पहचान करनी पड़ेगी। आप लोकतंत्र में प्रोटेस्ट करने आए हैं या पुलिस पे पत्थर चलाने आए हैं? लॉ एंड ऑर्डर को अपने हाथ में लेने आए हैं? और कौन लोग थे जो भड़का रहे थे? मुझे बताया गया है कि भारतीय जनता पार्टी के कई बड़े लीडर वहाँ मौजूद थे और कई बड़े लीडरों के बेटे और रिश्तेदारों ने लोगों को भड़काया, लोगों को उग्र किया और लोगों को शांति भंग करने के लिए तैयार किया। आप पूछिए कि माननीय अपोजिशन लीडर Vijay Sinha जी कहाँ थे उस दिन, क्या कर रहे थे वो, किसको हैंडल कर रहे थे, क्या करने कटिहार गए थे, सवाल तो होगा।
हम्म।
जब आपके लोग इस तरह की हरकतें करेंगे, दंगे पे उतारू होंगे और लोगों को उकसाएंगे तो सवाल तो किया जाएगा।
यानी आप कह रहे हैं कि विजय सिन्हा उकसाने का काम कर रहे थे कटिहार जाकर?
नहीं, मैं सिर्फ ये सवाल कर रहा हूं कि आप कटिहार में उस दिन क्या कर रहे थे, आपके कार्यकर्ता लोगों को क्यों उकसा, उकसा रहे थे?
हम्म। हम्म।
आपकी एक बड़े पार्टी, आपकी पार्टी के एक बड़े लीडर हैं कटिहार में, उनका बेटा भीड़ को क्यों लीड कर रहा था और क्यों ऐन मौके पर वो चला गया? मासूम लोगों को छोड़ दिया पुलिस के सामने, पुलिस पे पथराव करने के लिए। ऐसा कभी सुना है? कटिहार में कई जगह प्रोटेस्ट हुआ है, लोगों ने शांति तरी-, शांतिपूर्ण तरीके से प्रोटेस्ट किया, गए अपने घर, लेकिन यहाँ क्या कर रहे थे वो लोग? ये सब कई सवाल है, कई एंगल से सवाल होगा और पुलिस अपना काम करेगी, इंक्वायरी करेगी। जो लोग भी मुजरिम पाए जाएंगे, जिन लोगों ने दंगे के लिए भड़काया और, अ, शांति भंग करने की कोशिश की, उनके खिलाफ तो कार्रवाई होगी।
चलिए मान लेते हैं भीड़ उग्र हो गई, जो प्रदर्शन कर रहे थे वो उग्र हो गए, मगर कई अन्य तरीके और भी हैं Khalid Anwar जी। आप लाठी चार्ज कर सकते थे, आप वाटर कैनन का प्रयोग कर सकते थे, आप आंसू गैस के गोले दाग सकते थे, मगर फायरिंग करना आपको क्या सही लग रहा है?
देखिए, मैं बिल्कुल न वाटर कैनन चलाने के पक्ष में हूँ, न लाठी चार्ज के पक्ष में हूँ, और न फायरिंग तो बहुत बुरी चीज़ है, नहीं होनी चाहिए थी। लेकिन जो एक दर्जन से ज़्यादा पुलिस वाले शदीद ज़ख्मी हुए हैं और उनको हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है, तो उस पक्ष को भी तो देखना पड़ेगा हमें।
जो वीडियो वायरल हो रहा है उसे आपने Khalid Anwar जी देखा है?
बिल्कुल देखा है, और एक तरफा वीडियो है, हम पूरा वीडियो देख रहे हैं, आपने एक तरफा देखा होगा। BJP की मशीन एक तरफा वीडियो चलाती है, लेकिन इसके बावजूद सरकार ने ऑर्डर दिया है इंक्वायरी करने का, क्यों फायरिंग की गई, क्यों दो लोग मरे, जो मुजरिम होगा उसको तो सज़ा मिलेगी, लेकिन उससे पहले जिन लोगों ने भीड़ को उकसाया, उग्र किया और पुलिस पे पथराव करने के लिए मजबूर किया, उनको भी नहीं बख्शा जाएगा।
अच्छा, यानी Khalid Anwar जी आपको लग रहा है कि BJP जो है वो भीड़ को उकसाने का काम कर रही थी और पहले से प्री प्लान्ड था कुछ वैसा?
नहीं, लग नहीं रहा है, एविडेंसेस मौजूद हैं, वीडियो मौजूद है, और कौन-कौन है सब आपको एक दो दिन में पता चल जाएगा, सब लोगों पे एफआईआर होगा।
अच्छा। हम्म।
और आ, आ, मैं तो ये डायरेक्ट सवाल कर रहा हूँ माननीय अपोजिशन लीडर श्री Vijay Sinha जी से कि आप कटिहार में थे, जहाँ गोली चली, जहाँ लोग उग्र हो रहे थे, जहाँ पत्थर चला रहे थे, उससे सिर्फ 10 किलोमीटर की दूरी पे आप बैठे थे, क्या कर रहे थे वहाँ पे, किस लिए गए थे, बताना पड़ेगा, पब्लिक को बताना पड़ेगा। अगर आप लाशों की सियासत करना चाहते हैं, आप बिहार को आग और खून में धकेल देना चाहते हैं, आप ये चाहते हैं कि बिहार का शांति भंग हो, तो ये नहीं होने दिया जाएगा। बिहार की जनता कभी ऐसा नहीं होने देगी और हमारे नेता नीतीश कुमार कभी इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे। हम लोग हम लोग चूड़ियाँ पहन के घर में बैठने वाले नहीं हैं। भारतीय जनता पार्टी साजिश करेगी और हम बैठे रहेंगे। हमारे जो दो लोग मरे हमको बहुत दुख है, लेकिन ये मरवाया किसने है, किसने उग्र किया है, उसका भी तहकीकात होगी।
यानी आप लोगों को लग रहा है कि Vijay Sinha जी जो है वो मास्टरमाइंड है इस पूरे क्रम के?
नहीं, मुझे ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा, लेकिन मुझे ये ज़रूर लेकिन ये ज़रूर मुझे सवाल करने का हक है कि आप क्या कर रहे थे कटिहार में, किस लिए गए थे, और सिर्फ 10 किलोमीटर की दूरी पे बैठ के अपने कार्यकर्ताओं से क्या बात कर रहे थे।
हम्म। पर आप सवाल खड़े कर रहे हैं। हम्म।
आके पब्लिक डोमेन में उनको बताना चाहिए क्या उन्होंने कहा नहीं कहा।
हम्म।
जिस तरह उनको सवाल करने का राइट है, उस तरह मुझे भी हक है कि माननीय अपोजिशन लीडर से मैं पूछूं कि ये दो लोग जो मारे गए हैं उनका कसूर क्या था, क्यों आपके कार्यकर्ताओं ने उग्र किया, क्यों उन दो बेचारे लोगों को गोलियां लगी, इसका जवाब तो देना पड़ेगा उनको।
जब आप सवाल पूछ रहे हैं तो ज़रूर शक की आशंका है, तभी तो पूछ रहे हैं Khalid Anwar जी।
नहीं, हम अगर डेमोक्रेटिक स्टेट में है, लोकतंत्र में है, और तो मुझे ये राइट है सवाल करने का। मेरे दिमाग में क्या चल रहा है इसको पढ़ने की कोशिश न कीजिए, लेकिन मेरी ज़बान से जो बातें निकल रही हैं वो पब्लिक का दर्द है, बिहार के लोगों का दर्द है, और उस दर्द को बताना पड़ेगा माननीय विजय सिन्हा जी को।
पर BJP कह रही है कि आप लोगों ने गुंडों के साथ गठबंधन किया है और गुंडागर्दी की सरकार चला रहे हैं बिहार में, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं, ना विकास की बात हो रही है और ना ही सुशासन है बिहार में मौजूद।
देखिए, हम लोग विकास में लगे हैं और भारतीय जनता पार्टी विनाश में लगी है। हम लोग काम कर रहे हैं, ये लोग तिगड़म कर रहे हैं, ये लोग साजिशें कर रहे हैं इस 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 डिस्ट्रिक्ट में, उस डिस्ट्रिक्ट में, उस डिस्ट्रिक्ट में। और ऐसा नहीं है, सब पे निगाहें हैं और सब लोग एक एक करके एक्सपोज हो जाएंगे। आज कटिहार में जो हुआ, एक दो दिन लगेगा, एक्सपोज हो जाएगा सारा मामला, कौन है, क्यों है और किस लिए है और कहाँ कहाँ कर रहे हैं। अभी मैं नहीं बताऊंगा, लेकिन आप दो चार दिन में सब सुन लीजिएगा कि ये लोग कहाँ कहाँ साजिशें कर रहे हैं।
तो आपने सुना डॉक्टर Khalid Anwar को स्पष्ट रूप से कहते नजर आ रहे हैं कि BJP की तरफ से एक बड़ी साजिश जो है वो रची जा रही है। हालांकि बिहार में सुशासन की सरकार चल रही है और जांच के आदेश दे दिए गए हैं, मगर एक बड़ा सवाल भी नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा से पूछते नजर आ रहे हैं कि आखिर कटिहार में उस दिन कर क्या रहे थे।
किस किस तरह पत्थर बांटे गए, इन लोगों की तो पहचान करनी पड़ेगी। आप लोकतंत्र में प्रोटेस्ट करने आए हैं या पुलिस पे पत्थर चलाने आए हैं, लॉ एंड ऑर्डर को अपने हाथ में लेने आए हैं, और कौन लोग थे जो भड़का रहे थे? मुझे बताया गया है कि भारतीय जनता पार्टी के कई बड़े लीडर वहां मौजूद थे और कई बड़े लीडरों के बेटे और रिश्तेदारों ने लोगों को भड़काया, लोगों को उग्र किया और लोगों को शांति भंग करने के लिए तैयार किया। आप पूछिए कि माननीय अपोजिशन लीडर Vijay Sinha जी कहाँ थे उस दिन, क्या कर रहे थे वो, किसको हैंडल कर रहे थे, क्या करने कटिहार गए थे, सवाल तो होगा।